डॉक्री शालनी मुझे आपसे कुछ कहना है विवान मेरा बेटा नहीं है वाट? बेवी फेल्ड डिलिवरी के कुछी दिनों बाद कोई विवान को मेरे घर के भार छोड़ गया था और तब से मैंने विवान को अपना बेटा बना लिया देके विवान को ये बात नहीं पता है और अगर उसे ये बात पता चल गए तो मेरी पूरी दुनिया ओजट जाएगी, डॉक्री येस, I can understand ये, don't worry, I promise you आपका ये सिक्रेट मेरे पास अपिश्र से इफ रहेगा ये तरुस्ट में तरुस्ट में ये, feel you know, thank you so much विवान देबू, तुम दोनोंने नाष्टा कर लिया ना, स्कूल की बस आती होगी, विवान देर हो जाएगी हा ममी, हमने नाष्टा कर लिया निगर हम इतनी सुभर सुभर कहां कही थी मैं वो मैं टिफिन्स सर्विस के पेमिंट लेने चली गई थी फिर सोचा कि कुछ सबजिया ही खरीद लूँ हाँ लेकिन आपने शॉपिंग की तो सबजिया कहां पर है हाँ सबजिया हाँ सबजिया वो समान जादा हो गया था न तो वेंडर ने बोला कि घर पेजवा देगा वाहु विवान देभू तुम लोगों ने तनीशा और अभई को देखा क्या नहीं दादाजी क्यों अब इतना परेशन क्यों लग रहे हैं उनके कमरे से ये चिट्थे मिली है जिसमें लिखा है कि वो दोनों लंडन वापस जा रहा है अब मेरी समझ में ये नहीं आ रहा है कि इस तरह अचानक कोई घर छोड़के कैसे जा सकता है वह वेते बिन बुलें पहर उपे कैस्ट होंगे तो एसे तुम दबाकर बांगेंगे ला अब भूब अब अल्ली मॉर्णिंग फ्लाइड होगी ने दादा जीव हमें डिस्टर्ब नहीं करना चाहते होंगे इसलिए बिना बताय चले गए हाँ अरे ये भी कोई बात हुई एसे बिना बताय कोई घर छोड़के जा सकता है टिकिन बुक करवा सकता है मैं अभी बग्गे को फोन करता हूँ ये क्या कर रहे हो तुम दोनो एक तो पता नहीं हमारी कौन सी बात से नराज होके वो दोनों अचाना कैसे चले गए ये कोई खुशी की बात नहीं है करना जी अरे शालेने जी आप आप यहाँ आप अपना फोन घर पे बुन गई थी अंटी अप तो रेंको की माम है ना येस तुमें कैसे बता हाई अंटी मैं विवान कल आप जब रेंको को स्कूल से बेक अप करने आये थे ना तब मैंने आपको देखा था अंटी से मिलने के लिए अपके बास टाइम नहीं है और आज किसी को बेला बता है अब आँटी से मिलने चले गए वो विवान पिटा मैं शुकला आँटी से पेमेंट लेने गए थी ना तो ये उनकी नेवर है शो मैंने शोचा कि इनसे भी पूछ लो कि इन्हें टिफिंस सर्वेस की ज़रुद तो नहीं है येस राइट बट रिंकु को मेरे हाथ का बना खाना ही पसंद है ठीक वैसे ही जैसे तुम दोनों को मेरे हाथ का पसंद है वेल नाइस टू मिट यू अगेन और हाँ टिफिंस सर्विस ओफर करने के लिए थैंक यू ओके बाई बेटा ममी मुझे आपसे एक क्वेशन पूटना था बोलो नहीं सुनो तुझे देड़ने ही हो रही है स्कूल के लिए बस आने वाली है यूनिफॉर्म कब पहनेगा टेस्ट है ना तेरा आज ओ हाँ जिंडू के जद स्कूल में मेरे क्लास्टेश को कॉमपेडिशन भी है तो जा ना करुणा जी को देखकर ऐसा क्यों लग रहा है कि वो कुछ चुपा रही है आखिर कौन सी बात है जिससे करुणा जी का दिल इतना बेचैन हो रहा है बग्गा तुझे भी नहीं बता मैं तुझे बात में फोन करता हूँ क्या हुआ वहूँ पापा जी अपने ही बच्चे सिना से चलानी पढ़ रही है मझे लेकिन हुआ क्या बहू वो बारा साल बाद भारत नागर वापस आगी है कौन? प्रॉक्टर शालनी गाईने कर उचस्त मेरी सला है अब हमें विवान को सच्चा ही बता देनी चाहिए नहीं पापा जी मैं यही नहीं कर सकते मैं विवान को कभी नहीं बता सकते कि मैं उसके असली मान नहीं हूँ जरा सोचिये पापा जी अगर विवान को यह सच्चा ही पता चल दी तो तो उसके नहने से दिल पर क्या गुश्री की बहू जरा तूम सोचो अगर इस सच्चा ही का उसे कहीं और से पता चला तो उसका दिल कितना तूटेगा अब तक मुझे लगता था कि आप आप महान है लेकिन आज मुझे बदा चला कि आपकी मम्ता के सामने सुर्य का देच और चान की शेतलता भी भी की बढ़ जाए लेकिन मैं आपसे बाता करता हूँ इस दुनिया की बड़ी से बड़ी बोरी ताकत भी आपको विवास से कभी जुदा नहीं कर पाएगी कभी नहीं टेस तो पोस्पोन हो गया पर मुझे नहीं लगता वो डर्पोक चिंटू अच्पूल आएगा क्या हो अच्पूल इस काले चेश्मी के बीचे अपने डर को छुपा रहे हो क्या या फिर यह इस पेक्स पे हिंके जीरो से हिरो बनने के ट्राय कर रहे हो मैंने चश्मा इसले पैने क्योंकि मेरी आंखों में इंफेक्शन होगया इंफेक्शन? इंफेक्शन तो फेल सकता है तो मैं घर पे रहना चाहीए दा जिन्टू इसे कौन सा इंवेक्शन हुआ है, बैक्टेरियल फंगर लिया वाइरिल, ए टिंगू, अमना मूँ बन रखना, मैं टिंगू नहीं हूँ, मैं रिंगू, मैं गबलो, और तुम मेरा मूँ की बन करने को बल रहा हूं, तुम्हें फ्लू तो नहीं हो गया है, मास क्यों नहीं प तुमारा टैलेंट है, एक्ट्रा खाना खाने का, बबब, खाने की बाद चुड़ो, और मेरी बाद चुनो, मैं यहां एक ओफर के साथ आया हूँ, कौन सा ओफर, दिवाली ओफर, डपल पॉनांजा ओफर, या फिर एक्स्टेंज ओफर, मेरा ओफर यह है, कि तुमारी जो विवान, मैं क्लास टेच्च के लिए फुल डईयारी करके आया हूँ, अच्छा, तुमुझे ये बताओ, ये और्थ हर्मून के बीच में कितना डिस्टेंस है, मैं बताओ, मैं बताओ, मुझे तो पूरे आठ प्लानेट का डिस्टेंस बालू मैं, अभी हम चेंटो को चां अच्छा, पूर थाउजन्द फ्री हंड्रे हंड्रे किलोग्रम्स, आइ मीन किलो मेटर्स, तुम जे बताओ, कि इलेक्रिक बाल किसने इन्वेंट किया था, हाँ, मैं बताओ, मैं बताओ, मैं बताओ, रूक ना देंगू, तिंटो का चांस है ना, तिंटो तू बताओ, कि इलेक्रिक बाल किन्वेंशन किसने गी थी, हॉमस, इल्वा, एडी, एडिसन, तुम ने दो चार जीकी के क्वेशन्स के अरटा मार लिए, तुम तो खुद को जीने समझने लग गया है, लिकिन, अकर तुमें इस चर्ट से डर लग रहा है, और तुम पीछाट ना जाताओ, तो पहले ही बोल को, चिंटू सिफ खाली टिपबे से डरता है, अगर तुम शर्ट को कंटीनियो करना चाहते हो, तो कुछ नए टम्स और कंडिशन है मेरे, चिंटू, तुम को जाजा ही फैलते जा रहे, फेर, बताओ अपने ल्यू टम्स और कंडिशन, जो भी, लास्ट ट चिंटू, तुम अपने आपके लिए गड़ा खोद रख, फिर, मुझे इस शर्ट मंचूर है, विवान, ये चिंटू थोड़ा डिफ्रेंट लग रहा है, फिकर नोट चुतली, हम सल्मान भाई के भक्त है, एक बार जो मैंने गविट्मेंट कर दी, उसके बाद तो मैं जाओ, और जाकर धर्ती, आकाश, काल लोग, वीर लोग, वो आरत जहां कहीं भी छुपी हुई है, उसका पता निकाल कर लाओ एक पंची के दम पे युद्ध जीतने चली हो, तिमनासा, उमीद है तुमारी रननीती में, और भी दाओ पेच होंगे तिमनासा कभी एक हतियार लेकर रन मुहमी में नहीं उतरती, भेरमार तुम जाओ और जाकर अनन्या को मेरे पास लेकर रहा हूँ लेकिन आनन्या को इस वर्त मार देना ठीक नहीं होगा रननीती का काम मुझ पर छोड़ दो और जैसा तुम सोच रहे हो, वैसा मैं कुछ नहीं करने वाली बल्कि कुछ ऐसा करने वाली हो के वीवान खुद उस ओरत पो लेकर मेरे पास आएगा वो औरत मेरे कबजे से भाग गई तो क्या हुआ अब मैं खुद विवान की मा को अपने कबजे में लूँगे फिर देखती हूँ कि वो किसे चुनेगा न काम पोश को या अपनी मा को अपने के वीवान काम अपने मैं यूँएड़ जिए शेटी है कि मरे शेगा है कि वाली है वह भाली हार पहाँ से वाली है वाली है क्या हुआ टम्यांटी कुछ चाही है आपको यह अन्या कहां चाले गई कि मुझे पता था कि आप मेरे परिवार को नुकसान बहुचाने की कोशिच जरूर करेंगी लेकिन मैं आपसे दो स्टेप आगे मुझे मैंने ममी पर सुरक्षा कवच अल्डरेडी डाल रखा था तुम कितने भी सुरक्षा कवच क्यों न लगा लो विवान लेकिन मेरे अंतिम और निर्नायक युद्ध में तुम तुम्हारा परिवार और तुम्हारी ये धर्ती सब खत्म हो जाएंगे और तुम कुछ नहीं कर पाओगे सिर्फ देखते रह जाओगे अगर अंतिम और निर्नायक युद्ध को लेकर इतना कॉंफिडेंस है तो इतनी राज गये मेरी ममी को कोकी की तरह क्यों चुराने आई थी हैं विवार अहां ममी क्या हुआ तुम्हा क्या कर रहे हैं वो ममी क्या हुआ ना एक बहुत ही भयानक से सपना देख लिया मैंने और अब नेंदी नहीं आ रहे है आजा टिम्हा अन्टी इस बार तो आपका एंड होकरी रहेगा वो भी टीम शाडू के हाथ हो कि यह आँए वाव मेरे तुछ जो रागपारी लग गया मैंने टीम्हारू के जोइनकी तुम्तुम उचे तुम्हे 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 तुम्हें ले आए ये ड्रीम लैंड नहीं वीर लोग है तिमनासा को तुम पर डाउट हो गया था और इसलिए मुझे तुम्हें यहां लेकर आना पड़ा तुम्हारी सेफ्टी के लिए लेकिन चिंता मत करो मुझे धुरूव तारे पर सेक्सेस मिल चुकी है रोले? येस, हमें धुरूव तारे पर एक लेडी मिली है लेडी? हेलो लेडी आपको अपना ये चेम्बर कुछ दिनो के अपको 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 अब की बीटी बीटी पर अगर इन दोनों में माँ और बेटी का रिष्टा है तो क्या इसका मतलब यह है जिस शुपे शक्ति के बारे में काल लोग के साधू ने भविश्य वानी की थी और जिस शुपे शक्ति को तमना सा ढूंड रही है वो अनन्या है काहां थी तुम्हां आठ साल की थी जब तुम्हें मुझसे चेहिन लिया गया था कितनी बड़ी हो गया हूँ मैंने उमी ने छोड़ दे ते क्या मैं अपनी बेटी से कभी मिल पाऊंगे उस दिम्रासा ने मुझे कैद कर रखा था मा आपकी जिदकी की बतले उसने मुझसे बहुत बुरे काम करवा है उसने मुझे धर्ती पे चासूस बना के भेजा लेकिन वहाँ पे मुझे एक दोस्त मिल गया और आज उस दोस्त की मज़े से मुझे मेरी माम मिल गए आपकी सुष तोस्त काम कैद काम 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 वहाँ दोस्त की एक एक इए बात पक एक बात भेज़न आपके एकर एक है अनन्या थैंक्यू लेकिन इसमें कोई हग करने की ज़रूत नहीं है अब तुमें थैंक्यू से भी प्रॉब्लम है हाँ लेकिन इतना सेंटी होने की ज़रूत नहीं है वैसे आंटी, कॉंग्राचुलेशन्स आपको अपनी बेटी वापस मिल गए लेकिन क्या इसका मतलब यही है कि वो छुपी शक्ती जिससे दिमनासा का अंध हो सके वो अनन्या है अगर अनन्या वो छुपी शक्ती नहीं है तो फिर वो शक्ति कौन है और कहा है जो तिमना सकान्त करेगी मुझे उसे जल से जल ढूनना होगा